एपिसोड की स्टार्टिंग में हम एक नोटिस देखते हैं, उसमें लिखा होता है, आइजेन के इंसिडेंट के एक हफ़्ते बाद तभी हॉस्पिटल में स्क्वाड 11 के कुछ मेंबर्स तमाशा करते हैं तो उनोहाना आती है तो वो लोग वहाँ से भाग जाते हैं। तभी सीन इकाकू पर शिफ्ट होता है, वो ट्रेनिंग कर रहा होता है कुछ सोल रिपर्स के साथ तो कोई भी उसे टक्कर नहीं दे पाता तो वहाँ पे इचिगो आता है और बोलता है, मैं तुम्हारे साथ बैटल करूँगा। तभी इकाकू बोलता है, तुम जाके आराम करो, तुम्हें रिकवरी की ज़रूरत है। तो इचिगो को गुस्सा आता है तो वो भी इकाकू को टकला चिढ़ाता है। तो इकाकू गुस्से में बोलता है तो चलो हम फाइट करते हैं, जो भी जीतेगा वही सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट है। तभी वहाँ पे केनपाची आता है, वो बोलता है, तुम ठीक हो गए इचिगो? तभी याचिरू भी पूछती है तो इचिगो हाँ बोलता है। तो केनपाची इचिगो को हमला करता है और बोलता है तो चलो फिर हम फाइट करते हैं। तो इचिगो वहाँ से भाग जाता है और बोलता है, मैं अब आपसे फाइट नहीं करूँगा। तभी केनपाची नीचे देखता है और बोलता है, मैंने गलत इंसान को मार दिया और इचिगो के पीछे भागने लगता है। तभी सीन यामिचिका पर शिफ्ट होता है, वो बोलता है, ये लोग कभी नहीं सुधरेंगे। और टेत्सुजाइमोन से पूछता है, तुम यहाँ आजकल बहुत ज़्यादा आ रहे हो, कैप्टन कोमामारू ठीक तो है ना? तो टेत्सुजाइमोन बोलता है, वो आइजेन वॉर इंसिडेंट से बहुत अकेले पड़ गए हैं। तभी वहाँ पे हिसागी आता है और कोमामारू से पूछता है, आपको लगता है कैप्टन टोसेन वापस आएंगे या फिर वो हमेशा के लिए चले गए? तो कोमामारू बोलता है, वो वापस आएगा पर उसकी आंखें हमें खोलनी पड़ेगी। तभी सीन रेंगीकू पर शिफ्ट होता है। गिन के बातों से रेंगीकू परेशान होती है और उसकी बातें याद करती है। तभी वहाँ पे हित्सुगाया आता है और बोलता है, तुम खुद से बातें क्यों कर रही हो? तो रेंगीकू डर जाती है। तभी हित्सुगाया बोलता है, हमेशा तो तुम ऐसी नहीं रहोगी ना, अब देखो तुमसे कोई मिलने आया है। तभी इजुरू सॉरी बोलता है, मुझे तुमसे कोई बात करनी है। तभी रेंगीकू बोलती है, मेरे पास कुछ जूस है और बिस्किट है। तभी वो दोनों जूस पी के मस्ती करते हैं। तभी हित्सुगाया मोमो के तबीयत देखने जाता है। तभी वो वहाँ से चला जाता है। तभी सीन उर्यू पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, मैंने सबके लिए न्यू क्लोथ्स बनाए हैं। तभी वो सबको देता है। तभी ओरिहिमे रुकिया के लिए भी एक लेके जाती है।
और खुद से बोलती है, उर्यू ने रुकिया के लिए भी कपड़े बनाए हैं, इसका मतलब है उर्यू को रुकिया से प्यार हो गया है। तभी वो रुकिया के रूम में जाती है, वहाँ रुकिया नहीं होती। तभी सीन इचिगो पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, केनपाची मेरे पीछे हाथ धो के पड़ गया था, उसके कारण मेरे हाथ और पैर दर्द कर रहे हैं। तभी वहाँ पे ओरिहिमे आती है और बोलती है, रुकिया कहीं नहीं दिख रही है। तभी सीन रेंजी पर शिफ्ट होता है। तभी बयाकुया बोलता है, रेंजी तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तो रेंजी बोलता है, आप मेरे कैप्टन हो इसीलिए मैं यहाँ पे हूँ। तो बयाकुया बोलता है, तुम सच बोल रहे हो और तुम ऐसा सोच रहे हो ना कि मैं मर गया होता तो अच्छा होता। तो रेंजी बोलता है, नहीं आप गलत हो, अगर आप मर जाते तो मेरे पास कोई मोटिव नहीं होता और मैं एम से ज़्यादा स्ट्रांग होने का। तभी वहाँ पे अचानक से इचिगो आ जाता है। तो रेंजी गुस्से में बोलता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ अचानक आने की? मैं कुछ इम्पोर्टेंट बात कर रहा था और तुम्हें पूरा मज़ा किरकिरा कर दिया। तो इचिगो सॉरी बोलता है और रुकिया के बारे में पूछता है। तो रेंजी बोलता है, मुझे कैसे पता कि वो कहाँ होगी, तुमने उसे वापस से खो दिया। तभी इचिगो वहाँ से चला जाता है। तो बयाकुया बोलता है, ये इचिगो मुझे मेरे पहले नाम से बुला रहा है, उसमें रिस्पेक्ट की कमी है। तभी सीन कुकाकू पर शिफ्ट होता है और वो गांजू को मारती है और बोलती है, मुझे पता चला कि तुम फाइट में किसी के हेल्प नहीं कर रहे थे, तुम्हें शिबा के क्लैन का नाम मिट्टी में मिला दिया। तभी वहाँ पे रुकिया आती है। तभी कुकाकू बोलती है, मैं तुम्हें जानती हूँ, तुम ही मेरे भाई की कातिल हो, तो मैं तुमसे पूछती हूँ अभी तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो रुकिया बोलती है, मैं सॉरी बोलती हूँ, मुझे पता है मुझे यहाँ पहले ही आ जाना चाहिए था, मैं दोबारा भागना नहीं चाहती अब, इसीलिए मैं यहाँ पर आई हूँ आपसे माफ़ी मांगने। तभी कुकाकू बोलती है, अभी रुक जाओ, क्या ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा सॉरी लेटर है? तो रुकिया फिर से सॉरी बोलती है। तो कुकाकू रुकिया को एक पंच मारती है और बोलती है, ये ठीक बात नहीं है, मुझे उकिटाके ने पूरी स्टोरी बता दी, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है और उसके बाद तुम ह्यूमन वर्ल्ड में चली गई थी और उसके लिए तुम आज भी गिल्टी फील करती हो। तो मैंने खुद से कहा था अगर तुम एक बार भी माफ़ी मांग लोगी तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी। तो रुकिया खुद से बोलती है, ये सर कायन को मुझसे भी ज़्यादा जानती है, तो इन्हें सब पता था और उनको सबसे ज़्यादा दुख हुआ है।
ये सब के बारे में और मैं खुद के लिए इतना सोच रही थी, मैं बहुत सेल्फिश हूँ। तभी रुकिया एक और बार सॉरी बोलती है तो कुकाकू फिर से एक पंच मारती है और बोलती है, अब बहुत ज़्यादा हुआ सॉरी बोलने का। तभी वहाँ पर इचिगो आता है और बोलता है, मुझे लगा था कि तुम मुझे यहाँ पर ही मिलोगी। तभी इचिगो बोलता है, हमने, हमें कल वापस घर जाना है तो आज हमें रेस्ट करना है। तो रुकिया बोलती है, मैंने डिसाइड किया है कि मैं सोल सोसाइटी में ही रहूँगी अभी कुछ टाइम के लिए। तो इचिगो बोलता है, ठीक है, अब तुमने डिसाइड कर ही लिया है तो कोई बात नहीं। तभी कुकाकू इचिगो को डिनर के लिए इनवाइट करती है तो इचिगो मना करता है। तो कुकाकू इचिगो के से फेस पे एक पंच मारती है और बोलती है, सही जवाब है हाँ। तो इचिगो मान जाता है और डिनर के लिए रुक जाता है। तभी सीन रेंजी पर शिफ्ट होता है। वो रुकिया को सोल सोसाइटी में ढूंढ रहा होता है। तभी उरियु ओरिहिमे को ढूंढ रहा होता है और केनपाची इचिगो को ढूंढ रहा होता है। तभी सीन हित्सुगाया पर शिफ्ट होता है। वहाँ पे रेनगीकू हिसागी और इजुरू दारू पी के टल्ली हो चुके थे। तभी सीन उकिटाके पर शिफ्ट होता है। उकिटाके इचिगो को एक सब्सटीट्यूट सोल रिपर बैच देता है और बोलता है, अगर रुकिया वहाँ नहीं होगी तो तुम इस बैच को यूज़ करने के बाद तुम सोल रिपर बन जाओगे और ये तो कुछ नहीं है, तुमने हमारे लिए जो कुछ भी किया उसके सामने मैं जितना थैंक यू बोलूँ उतना भी कम है। तभी इचिगो बोलता है, इसमें कोई बात नहीं थैंक यू बोलने की। तभी ओरिहिमे रुकिया को उसका ड्रेस देती है। तभी इचिगो और सब लोग वहाँ से निकल जाते हैं। तभी सीन केनपाची पर शिफ्ट होता है। तभी याचिरू बोलती है, इची का स्पिरिचुअल प्रेशर अभी नहीं फील हो रहा है, इसका मतलब वो वापस चला गया। तो कैनी, तुम इची को बाय बोलने क्यों नहीं गए? तुम्हें लगता है इची तुमसे वापस मिलेगा? तभी केनपाची बोलता है, तुमने सुना कि कैप्टन यामामोटो ने कहा था कि ये फाइट अभी ख़त्म नहीं हुई है और इचिगो और मैं दोबारा ज़रूर मिलेंगे, और वैसे भी मैं और इचिगो दोनों सेम ही है। तभी सीन इचिगो पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, अगर ये ऑफिशियल गेट है तो ये क्लीनर वापस से हमारे पीछे क्यों पड़ा है योरुइची? तो योरुइची बोलती है, ये क्लीनर उन्हें कुछ नहीं करता जिनके पास हेल बटरफ्लाई हो, और ह्यूमन पास नहीं कर सकते, लेकिन कोई बात नहीं, वैसे भी एग्जिट दिख गया। तभी इचिगो और टीम वहाँ से निकल जाती है। तभी उराहारा की टीम सबको कैच कर लेती है। तभी उराहारा बोलता है, वेलकम बैक सब लोग, और मुझे पता है कि तुम्हें मेरे बारे में सब पता चल गया होगा अभी तक। तो इचिगो बोलता है, हाँ पता चल गया। तभी उराहारा सबसे माफ़ी मांगता है। तभी इचिगो बोलता है, माफ़ी मांगने की कोई बात नहीं, वैसे भी मैं तुम्हें गुस्सा नहीं हूँ, तुम्हें कुछ गलत नहीं किया, पर फैक्ट ये है तुमने हमें स्ट्रॉन्ग बनाया और हमें बचाया, इसीलिए मैं तुम्हें थैंक यू बोलता हूँ। पर एक बात मुझे पूछनी है, तुमने मुझे सच्चाई क्यों नहीं बताई? इसीलिए कि मैं डर जाऊँगा। तो उराहारा बोलता है, हाँ तुमने सही बोला। तो इचिगो उराहारा को एक पंच मारता है और बोलता है, एक और बात, जब तुम रुकिया से मिलो तो माफ़ी मांग लेना, ये तुम करोगे मेरे लिए? तभी उराहारा बोलता है, ठीक है मैं माफ़ी मांग लूँगा। तभी उर्यू बोलता है, क्या आप मुझे ये नीचे उतार देंगे मिस्टर उराहारा? तभी उराहारा उर्यू को नीचे उतार देता है। तभी इचिगो बोलता है, अगर मुझे तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी तो मैं तुम्हें बुला लूँगा उर्यू। तो उर्यू बोलता है, लगता है तुम कुछ भूल रहे हो, मैं सोल रीपर से नफरत करता हूँ और तुम एक सोल रीपर हो। अगली बार हम जब मिलेंगे तब मैं तुम्हारा एनिमी होऊंगा। तभी ओरिहिमे का भी स्टॉप आ जाता है और वो भी उतर जाती है। तभी चैड और इचिगो भी अपनी अपनी जगह पर उतर जाते हैं। तभी योरोइची बोलती है, अभी तुम क्या करोगे किसुके? तो उराहारा बोलता है, ये अच्छा सवाल है और हमने अभी एक हार सहन की है, तो पहले तो हमें सब नॉर्मल करना पड़ेगा और हमें अभी इचिगो और उसके दोस्तों को रेस्ट करने देना चाहिए क्योंकि अभी तो बैटल स्टार्ट हुई है। तो योरोइची बोलती है, तो फिर तुम्हें और मुझे सुकून से मरने भी नहीं मिलेगा। तो उराहारा बोलता है, इसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। तभी उरुरु बोलती है, लगता है ये दोनों कपल हैं और जिंटा भी मजाक करता है। तो टेसाई दोनों को एक पंच मारता है। फिर इचिगो भी अपने घर पहुंच जाता है और बोलता है, मैं घर आ गया। तभी एपिसोड ख़त्म।